निर्बाच्चन बेगुल बाजेची जम्मु कश्मीर संपरकरे कौना मुख्या निर्बाच्चन कमिशन सुचना अदू उच्छन्ती निर्बाच्चन बाबदर्यासुन सिधास्र करशने डवा So, North Kashmir in the upper regions and also the Jammu and Udhampur, Samba and the Katova region. This is what would be the schedule there. If we come to the schedule of Haryana, Haryana would be in the last phase, exactly coinciding with the third phase of J&K. Nomination being on 5th of September, last date of making nomination on 12th of September, date of fall 1st October and date of counting coinciding with J&K on 4th of October, everything to be over on 6th of October. So, friends, and through you, we appeal to all the voters of Haryana and J&K to participate in largest possible number in the festival of democracy. Thank you. Whoever wishes to ask a question. Thank you. Thank you. आमें देखी चे विगत दिनमाना करे जो भली भावरे पुरा फोकोस रही ची विशेस भावरे शेठी जो मात्रारे हिंसात्मक अक्टिविटी एबंग जु आतंक बाद अक्टिविटी बढ़ी ची तुनु तार मुकाबिला करिबार निहाते अवस्वक्त रहुची सही आधा यहां आतंक बादा इखी फोकोस रहरे जो रहाए बाद अश्रामस रहा निल सकतरवारा फोकल फोकोस रहाने। पर जारे तो निर्बाचन होई छी सेशा पर जाया ओक्टबर एक तारिख को रखा जाई छी आओ सेधी नहीं हर्याणा रे निर्बाचन करा जिब एबंग चारी ओक्टबर रे संप एजू दूइटी राज्यर निर्बाचन फड़ा फड़ा घोशना करा जिब कोई भी चुनाओ को रोक नहीं सकते इस बाद जम्मू कस्मीर में आतंकवादी गतिवीधियां जो बढ़ी है वो कितनी बढ़ी चुनोती है और दूसरा हमारा एक सवाल है कि पहले भी ऐसे चुनाओ कारिकरम रहे हैं कि जब एक साथ अवधी खत्म हो रही है जैसे हरियाना औ और महराष्ट की एक साथ खत्म हो रही है एक आगे पीछे थोड़ा एक ही महीने में तो आपने बाद में घोस्ना किया लेकिन मत गन्ना एक साथ किया क्या ऐसी कोई संभावना महराष्ट को लेकर इन दोनों चुनाओं के साथ आने वाले वक्त में क्लब होने की है या लास्ट में ब्लाक शिट थोड़ा जल्दी चले जाएगा प्लीज सवाल यह सर की जम्मो कश्मीर को लेकर हालिया मेटिंग मेथियू हम सेकर्टरी के साथ अब जाहिर तोर पर चुनाओं आउग में बहुत तैयारियां की है खास करके कुछ ऐसे कंडिडेट्स हैं जिनको बहुत जादा थ्रेट है आपने कहा है कि हम उने पर्याप सुरक्षा देंगे किस तरह की सुरक्षा की डिटेल्स रहेगी या कित तरह की उन्हें सुरक्षा कैटेग्रीज दी जाएगी ताकि वो महसूस कर्थ करें खास करके वो इलाके जो की बहुत जादा आतंग प्रभावित छेतर रहे हैं और जम्मो कश्मीर से जुड़ा दूसा सवाल यह कि सर जैसा की पूचा की जो ताबर्तों ट्रांसफर हुए एक सो अंठानवे अधिकारियों के उसमें राजनेति कारों पे लगा रहे हैं कि चुनाओं की घोशना को देखते हुए कहने कहीं इंटरफेर करने की कोशिश जो है वो एलजी की तरफ से वहां पर जम्मो कश्मीर में की गई है और जिस तरीके से पंद्रा अगस्त को अधिकारियों को बुलाए गया और उसके बाद उन्हें ट्रांसफर्स की जो तरीके जिस तरीके से हुए वो कहीं न कहीं चुनाओं में एक तरीके से निश्पक्षता बें सवाल खड़े कर रहे हैं पहले लास्ट और फ़र्स कुश्चन को पहले लेता हूं टांसर्स और पोस्टिंग से इंजरेंड के आज सुबह में हुई है पहले बाद तो शहर्द हमारा अनॉंसमेंट काफी जल्दी हो गया लोगों को यह शहर्द इतनी जल्दी की उमीद नहीं थी जो अभी हमने चेक किया है उसमें शहर्द एक एसपी हैं और चार डीसी हैं बाकी सब फील्ड रिलेटेड उतने नहीं है बाकी अभी हम डिटेल्स चेक करेंगे एम सी सी लगने से पहले टांसफर करना ना करना सरकारों के अधीन है लेकिन अगर किसी भी सूरत में किसी भी समय में कोई भी अधिकारी के बारे में कोई भी लेविल प्लेइंग फील्ड डिस्टरब होने की सुचना आती है तो उस पर आयोग अपने हिसाब से जाच करके कारे करेगा इस प्रस्टरब आप संथी तॉर्ओ पूछ आज ट्रांसफर हुए ऐसा भी भी सत्तर गुछ पहले ट्रांसफर हुए हमने पूरा assessment humanistic के साथ भी और field में भी और district officials के साथ भी किया वहाँ भी रियाक्त मात्रा में forces अमाना जी की आतरक के लिए उपलब्द हैं अपलब्द रहेंगी और sufficient मात्रा में बट्रेस की जाएंगी strengthen की जाएंगी जतने ज़रूत होगी उतनी की जाएकि लेकिन कि पूरा महाल हमाँ देख के आ ये और जिस सोच के साथ हम आग пиш वक जिसे मैं ने पहले भी का जिसे मैंने कहा ना दुनया देखे कि नापाग एलादों के शिकस्त की कहानी कि उर्फ से जादा ज rich क्या है कि सुर्ठ से जादा जरूरी है वहां की आवाम का विश्वाश और उनका अपने लिए अपनी सरकार देने का जजबा और जमूरियत के फेस्टिवल को उसको आगे बढ़ाने की जो ललक हम देखे हैं हमें उमीद है कि लोग ही उसका बहुत भरपूर जबाब देंगे बट नंदिलेश, sufficient forces will remain to deal with any eventuality, whatever comes on the way. Security threats to the candidates, to the districts, to other vulnerable positions or areas, would be thoroughly under the radar of the establishment and will be taken care of. Muddha एक ही है, Muddha यह है कि जो 2024 के parliamentary election में बुनियाद रखी गई, इमारत उससे भी बुलंद होनी चाहिए, यह ही resolve है. महरास्टा का चुनाओ और हर्याना का चुनाओ एक साथ. देखे, पहले महरास्टा और हर्याना एक साथ हुए थे. तीन नवंबर हर्याना की डेत है, तो चब्विस नवंबर महरास्टा की डेत है. उस समय में जेन के बुजे, not a factor. So one could have gone little later. This time, there are four elections in this year, and fifth election just immediately after this, that is to start with JNK, हर्याना, महरास्टा, चारकन and Delhi. So, depending on the forces, requirement of forces, which is, as I said, which is a higher tone in JNK, हमने दो और दो, हमने दो चुनाओं को एक साथ करने का आनेने लिया, और फिर ऐसा नहीं कर सकते कि जब JNK एनाउंस करें और JNK चल रहा हो, तो उसके बीच में दूसरा एनाउंस करें, और साथ ही साथ, और भी बहुत सारे factors हैं, वो factors किया हैं, अभी महरास्टा में बारिश भी थी, BLO's का work करना बाकी है, और बहुत सारे festivals भी हैं, जिसको हमें schedule करने में देखना है, that is like Ganesh Festival, Petrpaksha, Navratre, Diwali, all that put together, this is what we thought that we can handle as two elections at a time, so therefore we decided to go this, and in any case, it is within six months of the schedule, of the term of the assembly which is ending. दुरूतिया पर्जा जमुकश्मे निर्बाचन वहां, से अक्टबर एकरे हर्यानारा मध्या निर्बाचन म्रहिची, और अक्टबर चारीतारी खरे निर्बाचनी फळा-फळा फईसला, से दिनाहीं प्रकासित तोहेब,